हे गाइस मैं हूँ Shikha welcome back to my channel आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ मस्ट have palazzos का कलेक्शन और बहुत ही ज्यादा common colour like white black सभी को बहुत ज्यादा जरूरी होता है। तो कुछ इसी तरह का कलेक्शन मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ और ऑलमोस्ट जितने भी प्रोडक्ट्स मैं आपको दिखाऊंगी इन सभी में आपको कलर ऑप्शन मिल जाएगा, तो जो भी आपको कलर पसंद आए आप वो बाय कर सकते हैं। और आज का मेरा पूरा ही कलेक्शन ऑरेलिया ब्रांड से है। कुछ प्रोडक्ट ऐसे हैं जो मैंने डायरेक्ट ऑरेलिया की वेबसाइट से ही पिक किए हैं और कुछ ऐसे हैं जिन्हें मैंने मिंत्रा से बाय किया है। सो रिव्यू में इसलिए आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ कि जब हम डायरेक्ट वेबसाइट से बाय करते हैं ना तो थोड़ी सी टेंशन माइंड में रहती है कि पता नहीं यार रिटर्न रिफंड कैसा होगा या नहीं होगा, मतलब जो भी है थोड़ा सा कंफ्यूजन हमारे माइंड में रहता ही रहता है। सो, मैं आपको बताना चाहूंगी कि ये रिव्यू देख करके आप इजीली इन प्रोडक्ट्स को बाय कर सकते हैं क्योंकि क्वालिटी काफी अच्छी है। सो, मुझे नहीं लगता कि रिटर्न की तो नीड आएगी। अदरवाइज अगर आपको प्रोडक्ट पसंद आए तो आप Amazon, Myntra, Flipkart कहीं पर भी इन्हें ढूंढ सकते हैं। मे भी आपको मिल जाए तो आप वहां से बाय कर सकते हैं। अगर मुझे मिले तो मैं लिंक जरूर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। सो, बिना देर के शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रोडक्ट से। फर्स्ट वन है ये ब्यूटीफुल सा व्हाइट कलर का palazzo. अच्छा, palazzo की अगर हम बात करें तो कभी मतलब हमारा मन होता है कि हमें फ्लेयर्ड palazzo पहनना है, कभी लगता है कि नहीं यार एकदम स्ट्रेट फिट वाला होता है वो पहनना है। पैंट तो मैं ऑलरेडी आपको काफी सारे दिखा चुकी हूँ और इसके अलावा जो मेरे बॉटम वेयर का कलेक्शन है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिसके लिए बहुत सारे कमेंट मेरे पास आते रहते हैं, मतलब मेरे बॉटम के लिए। सो, आज मैं आपको दो व्हाइट palazzo दिखाने वाली हूँ, एक स्ट्रेट फिट में है और एक फ्लेयर्ड है। फैब्रिक क्वालिटी दोनों की ही बहुत ही ज्यादा अच्छी है और ये बिल्कुल भी ट्रांजी नहीं है। मतलब व्हाइट की अगर बात आती है तो ये हो जाता है कि यार मतलब ट्रांजी होंगे, अगर कॉटन की हम बात करें, लाइक जो मेरे पास कॉटन के हैं वो थोड़ा ट्रांजी हो जाते हैं तो उन्हें हम शॉर्ट कुर्ते या टॉप के साथ पेयरअप नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये इस तरह के हैं, ये बिल्कुल भी ट्रांजी नहीं है, पहनने के बाद बहुत ही ज्यादा स्मार्ट लगे थे। एंड मेरी हाइट फाइव फीट थ्री इंच है और मैंने इसको नॉर्मल ना वेस्ट पर ही पहना हुआ है, तो आपको आइडिया लग जाएगा कि आपको कितनी लेंथ इसकी आने वाली है। ये आप देखिए मेरा फर्स्ट palazzo, फ्रंट में इसमें बेल्ट आएगी, बैक में आएगी इलास्टिक, और साइज ना आपको अपना ट्रू साइज बाय करना है। लाइक like अगर आप मीडियम पहनते हैं तो मीडियम बाय कीजिए, लार्ज पहनते हैं तो लार्ज बाय कीजिए। और वैसे मैं बताऊं तो मैं मीडियम या फिर थर्टी टू इस तरह से साइज बाय करती हूँ। फ्रंट में बेल्ट मिलेगी, बैक में है इलास्टिक, और यहाँ पर ना आपको इसमें ड्रॉ स्ट्रिंग मिलेंगी, प्लस इसमें ब्यूटीफुल सी थ्रेड टसल्स लगी हुई हैं। इसे मैं पहन चुकी हूँ, वॉश भी कर चुकी हूँ, बहुत ही ज्यादा अच्छा है। फ्लेयर की अगर मैं बात करूँ तो आप देखिए एकदम सफिशिएंट बढ़िया सा फ्लेयर है और ये ना क्रॉप लुक में है, मतलब वो फुल लेंथ वाला नहीं है, ये क्रॉप लुक में है। तो इस वजह से मैंने इसको बाय किया क्योंकि इस लुक में मेरे पास मतलब क्रॉप में ना सिर्फ एक वो सासफरास वाला ही था। सो मैंने इसी वजह से इसको बाय किया। लुक इसका काफी प्रिटी आता है और मुझे पहनने के बाद अच्छा भी लगा। क्वालिटी बहुत ज्यादा ऑसम है, पहनने के बाद क्लासी लगता है। और जैसे अगर आप इसको हाई करके पहनेंगे ना तो वो बिल्कुल भी फ्रंट से शेप भी नहीं आती तो एकदम बढ़िया और परफेक्ट पीस है। मेरी तरफ़ से है रिकमेंडेड और मैंने इनको सेल के टाइम पे बाय किया था तो मुझे अच्छे खासे डिस्काउंट में मिल गए थे। क्वालिटी एकदम सुपर है, किसी तरह की कोई कमी इसके अंदर नहीं है। सेकेंड अगर मैं बात करूँ अगेन व्हाइट palazzo और सेम ही इसका फैब्रिक है मतलब दोनों का फैब्रिक ना बिल्कुल सेम है। कलर एकदम बढ़िया सा ब्राइट सा व्हाइट है इसका। फ्रंट में बेल्ट है, बैक में इलास्टिक है। अगेन इसका भी साइज़ आपको अपना ट्रू साइज़ ही बाय करना है। और इसकी लेंथ है एकदम प्रॉपर। ये आप देखें आई थिंक दिखने में आपको क्लियर हो रहा होगा और ट्राई ऑन में भी आपको क्लियर हो जाएगा। इसकी लेंथ बिल्कुल प्रॉपर है, पहनने के बाद काफ़ी स्मार्ट ये लगा। तो अगर आपका मन नहीं है कि कुछ फ्लेयर्ड आपको पहनना है तो इस तरह का ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हैं, ये भी अच्छे लगते हैं। सो, ये है इसका कंप्लीट लुक अगेन मैं आपको बताना चाहूँगी कि पहन चुकी हूँ वॉश कर चुकी हूँ, बिल्कुल परफेक्ट है। तो फैब्रिक में किसी तरह की कमी नहीं है और मेरी तरफ़ से है ये रिकमेंडेड ये तो हुई कुछ व्हाइट palazzo की बात। इनके अलावा और जो व्हाइट palazzo आप मुझे पहने हुए देखते हैं, उनकी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहाँ से आप उन्हें भी इजीली पिक कर सकते हैं। नेक्स्ट पीस मैं आपको दिखाने वाली हूँ ब्लैक कलर में मतलब ये व्हाइट और ब्लैक अब जैसे गर्मियाँ आ गई हैं तो कुर्तियाँ बहुत सारी ले लो। और ये कुछ मस्ट है palazzo है जो अगर हमारे पास होंगे ना तो हमारे बहुत सारे कपड़ों के साथ मिक्स एंड मैच हो जाता है। और मिक्स एंड मैच के लिए तो मतलब व्हाइट ब्लैक तो दो ऐसे कलर हैं कि भाई चाहिए ही चाहिए। अगर आपको दुपट्टा चाहिए तो इनके साथ कोई भी शिफॉन का दुपट्टा आप कैरी कर सकते हैं, उसका लुक भी अच्छा आएगा। सो, अब मैं आपको दिखाने वाली हूँ ये दो ब्लैक कलर की bottom look at this first one जो है ये सेम जो भी मैंने व्हाइट फ्लेयर दिखाई थी ना, उसी में मैंने ब्लैक कलर बाय किया है, जिसके फ्रंट में बेल्ट आएगी। बैक में इलास्टिक आएगी। अगेन मैं आपको बताना चाहूँगी कि अपना ट्रू साइज़ ही बाय करें फॉर परफेक्ट फिटिंग और अगर आपको वेस्ट से बिल्कुल वो टाइट वाला लुक नहीं चाहिए ना तो आप इसमें वन साइज़ प्लस बाय कर सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा प्लस बाय मत करना, वरना वेस्ट बहुत ज़्यादा लूज हो जाएगी। लाइक कुछ होते हैं ना कि मुझे बिल्कुल वेस्ट से एकदम फिटिंग नहीं पहननी, तब आप वन साइज़ प्लस ले सकते हैं, वो भी मतलब परफेक्ट आ रहा है। लाइक ये मैंने आप देखो, मैं आपको दिखा दूँ, ये मैंने लार्ज लिया है। और ये भी मुझे फिट आ रहा है तो आराम से वन साइज़ प्लस भी आप इसमें ले सकते हैं। फ्लेयर इसका अगेन एकदम अच्छा खासा शॉर्ट कुर्ते के साथ आप आराम से पहन सकते हैं, क्रॉप लुक में है। और फ्रंट में आप देखेंगे जो इसका आसन पोर्शन है ना, वो काफ़ी लंबा है, जिसकी वजह से वो फ्रंट से बहुत अच्छा लग रहा था। मतलब बिल्कुल वो शेप वाला लुक नहीं आ रहा था। सो, काफ़ी क्लासी, काफ़ी बढ़िया पीस है, फैब्रिक क्वालिटी एकदम एवन है। फ्लेयर इसका जस्ट सुपर्ब है, तो मुझे बहुत पसंद आया और मेरी तरफ़ से ये वाला पीस भी रिकमेंडेड। साइड में आपको ड्रॉ स्ट्रिंग मिलेंगी जिसमें थ्रेड टसल्स लगी हुई हैं। बढ़िया सा मिक्स एंड मैच में आपके काम आएगा। सो इसके लिए भी थम्स अप है मेरी तरफ़ से। नेक्स्ट पीस में इसी का ब्लैक कलर का एक और पीस दिखाने वाली हूँ। अगर आपको बहुत ज़्यादा फ्लेयर नहीं पहनना तो ये वाला आप ऑप्ट कर सकते हैं। इसमें फ्रंट में बेल्ट है, बैक में इलास्टिक है। अगेन मैं आपको बताना चाहूँगी कि इसे आप वन साइज़ लार्जर बाय करें फॉर परफेक्ट फिटिंग। और ये आप देखिए इसकी लेंथ भी एकदम प्रॉपर है।
लेग्स के विड्थ आपको दिखने में क्लियर हो रही होगी, प्लस ट्राई ऑन में भी आराम से क्लियर हो जाएगी। फैब्रिक क्वालिटी काफी अच्छी है, मतलब ये जो फैब्रिक है ना थोड़ा सा कॉटन मिक्स रेयॉन है, लाइक ये प्रॉपर रेयॉन था, बहुत ज्यादा मतलब वो लटका लटका लगता है ना, तो इस तरह के palazzo पहनने के बाद काफी अच्छे और काफी स्मार्ट लगता है। प्लस इन्हें आराम से आप किसी शर्ट के साथ या टॉप के साथ भी पेयरअप कर सकते हैं, उस लुक में भी ये काफी प्यारे लगेंगे। सो, ये है इसका लुक, बाकी ट्राई ऑन में आपको क्लियर हो जाएगा। किसी भी palazzo का ऐसा नहीं है कि आसन बहुत छोटा है तो पहनने में अनकंफर्टेबल फील होगा, आराम से आप इन्हें ऑप्ट कर सकते हैं, बढ़िया ऑप्शन ये है। नेक्स्ट मैं आपको दिखाने वाली हूँ एक और बॉटम, और ये लाइनिंग के पैटर्न में है। इस तरह के आप प्लेन कुर्ते के साथ मिक्स एंड मैच कर सकते हैं या फिर टॉप के साथ मिक्स एंड मैच कर सकते हैं। क्वालिटी बहुत ज्यादा सुपर्ब है और इसमें जो लाइनिंग है ना, ये कोई फॉइल प्रिंट नहीं है, जो वो एक तार वाला जो डिजाइन होता है ना, कुछ उस तरह का है। I think दिखने में आपको क्लियर हो जाएगा। एकदम बढ़िया कंफर्टेबल, और आज के जितने भी प्रोडक्ट है ना सब वॉश्ड हैं, तो I think ये भी रिव्यू आपको क्लियर हो जाएगा कि यार आफ्टर वॉश भी एकदम ओके है, तो आराम से you can go for it. इसके फ्रंट में बेल्ट मिलेगी, बैक में इलास्टिक मिलेगी, पहनने में बहुत ज्यादा कंफर्टेबल है। अगेन मैंने इसको लार्ज साइज में बाय किया है, लार्ज एकदम परफेक्ट आ रहा है, तो आप इसमें वन साइज प्लस ले सकते हैं। लेग्स की विड्थ एकदम प्रॉपर और इस तरह का है कि प्रिंट भी नहीं निकल रहा, कलर भी नहीं निकल रहा, तो पहनने में कंफर्टेबल भी है। और इसे आप चाहें तो किसी भी लाइट शेड के साथ आराम से मिक्स एंड मैच कर सकते हैं। सो ये इसका फ्रंट लुक है, ये इसका बैक लुक है। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो मतलब ऐसे ही मैं ना मिंत्रा पर प्रोडक्ट सर्च कर रही थी तो मेरे पास ये palazzo था, मुझे एक मैचिंग Kurta दिखा, मतलब इस सेम यही डिजाइन का ऑरेलिया का Kurta दिखा। सो मैंने इसको पिक कर लिया क्योंकि रेंज में बहुत सही मिल गया था और दोनों का मैच होकर के एक परफेक्ट मतलब एक Kurta सेट मेरा बन गया। इसमें मेरा रिकमेंडेशन है कि अपना ट्रू साइज ही बाय करें। ये आप देखिए नेक इसका राउंड है फ्रंट से भी और बैक से बड़ा वो स्ट्रेट सा नेक है, और यहाँ पर पूरे पर आपको गोल्डन मैट फिनिश में सीक्वेंस की डिटेलिंग मिलेगी। Look at this. Plus side में भी ये डिटेलिंग है और दोनों साइड आपको ना ये डोरी और थ्रेड टसल्स मिलेंगी। पहनने के बाद काफी सोबर और अच्छा लुक आया। सो आराम से आप इसे ट्राई कर सकते हैं। बाकी लुक आपको इसका ट्राई ऑन में क्लियर हो जाएगा। ये इसका फ्रंट लुक है, सेम ऐसा ही इसका बैक लुक आएगा। एल्बो तक इसकी स्लीव्स हैं, यहाँ पर आप देखेंगे अगेन वो सीक्वेंस वर्क मिलेगा, प्लस दो फैब्रिक बटन लगे हुए हैं और यहाँ से इसमें ना प्रॉपर कट है, जिसकी वजह से वो स्लीव पोर्शन काफी अच्छा लग रहा था। अगेन मैं आपको बताना चाहूंगी कि अपना ट्रू साइज ही बाय करें for perfect fitting. So guys ये थे मेरे आज के मस्ट have palazzos जो मैंने रिसेंटली बाय किए हैं। लाइक like, जितने भी मैं वेयर करती हूँ वो तो मैं काफी बार दिखा भी चुकी हूँ और काफी ज्यादा पहन भी चुकी हूँ। और व्हाइट कलर ना, मतलब व्हाइट भी या ब्लैक भी, बहुत ज्यादा यूज के बाद थोड़ा डल होने लगता है, तो इसीलिए मैंने कुछ न्यू palazzo बाय किए, तो मैंने सोचा कि यार आप लोगों के साथ जरूर शेयर करूं। सो ये था मेरा आज का मस्ट have collection. अगर आपको पसंद आया और पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।